हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। जब भी आपके ऊपर कोई maintenance का केस होता है तो आपके मन में प्रश्न होता है कि मैं अपने maintenance को कम कैसे करूं, और कई बार तो ये भी देखने में आता है कि maintenance आपकी क्षमता से ज़्यादा लग जाता है, यानी ऑर्डर कुछ ऐसा हो जाता है कि आपकी इनकम या सैलरी कम है और maintenance उससे ज़्यादा लग गया। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसे में आपकी बहुत सारी गलतियां इसके पीछे वजह होती हैं और आज इन सारी ही गलतियों को एक ही वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ताकि जब भी आप maintenance का केस फाइट करें तो ये गलतियां ना करें, ताकि आप पर अननेसेसरी maintenance का बर्डन ना पड़े, maintenance कम से कम लगे, रीजनेबल आपके ऊपर लगे। क्योंकि अगर maintenance का आदेश आपके ऊपर गलत हो जाता है तो बहुत ज़्यादा आपकी सफरिंग हो जाती है, because of financially he break हो जाते हो। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने मुकदमे को बहुत अच्छे से लड़ें। और यहाँ पर मैं आपको पांच ऐसी गलतियां बताऊंगा जिसकी वजह से आप maintenance केस में परेशान होते हैं, आपका maintenance ज़्यादा बन जाता है। अगर आप समझेंगे और फिर उसको इंप्लीमेंट करेंगे तो आपको निश्चित तौर पर फायदा मिलेगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूंगा, आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लें। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा। दोस्तों अभी मैंने हाल ही में एक नया चैनल स्टार्ट किया है, smart life with Sunny Sharma, और दोस्तों वहां पे आपके सपोर्ट की जरूरत है। मुझे याद आया जब मैंने Soch Par Prahaar स्टार्ट किया था और मेरे चार पांच सब्सक्राइबर्स थे, व्यू भी नहीं आते थे, तब लोगों ने इस चैनल को पसंद किया था और आज यहाँ तक पहुंचा दिया, और इसीलिए शायद ये इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं आप तक पहुंचा पाता हूँ। अगर आप लोगों ने तो ट्रस्ट नहीं किया होता, विश्वास नहीं किया होता तो शायद ये नहीं होता। और वही सपोर्ट अब मुझे मेरे दूसरे चैनल पर चाहिए, जिस चैनल का मकसद सिर्फ ये है कि जितने लोग इस प्रकार से परेशान हैं उनको मानसिक शांति मिले, उनको एक आधार मिले और वो टूटने से बचें। तो दोस्तों इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मैं निरंतर कोशिश कर रहा हूं उस चैनल पर भी कंटेंट लाने की, और आप देखेंगे कुछ ही समय के बाद उस पर भी बहुत बेहतरीन कंटेंट आपको मिलने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं नए channel smart life with Sunny Sharma का लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें। इससे हमें सपोर्ट मिलेगा। अदरवाइज होता है कि निराशा इतनी हो जाती है कि नए चैनल पर काम करने का मन ही नहीं करता, क्योंकि आपका बहुत ज़्यादा प्रयास और समय मांगता है। वो तभी हो सकता है जब आपकी तरफ से हमको रिस्पॉन्स दिखता है। तो आप सबसे मुझे पूरी उम्मीद है कि आज शाम तक आप सब्सक्राइबर की संख्या काफ़ी बढ़ा देंगे। दोस्तों चलिए इस वीडियो में मैं आगे आता हूँ। दोस्तों maintenance के केस में बहुत सारे र्यूमर्स हैं, बहुत सारी भ्रांतियां हैं और कुछ काम लोग ऐसे कर देते हैं जो कि नहीं करने चाहिए। उनमें से पहला काम ये कि कई बार आपको ऐसा मालूम चलता है कि भाई हम अपने माँ बाप की तरफ से खुद पर maintenance का केस करवा लेते हैं और वो लायबिलिटी हम पत्नी के maintenance केस में दिखा देंगे तो वहां हमको राहत मिलेगी।
देखिए दोस्तों, इसकी सच्चाई क्या है? इसकी सच्चाई यह है कि राहत तो मिलना बहुत दूर, कोर्ट जो कि रात दिन ऐसे ही मामलों को सुनती है, जहां पर पचास पचास साठ साठ फाइलें एक एक दिन में सेम लगी हुई होती हैं, क्या कोर्ट को ये समझ में नहीं आएगा? आप मतलब रीजनिंग लगाइए, थोड़ी अपनी लॉजिक लगाइए। कोर्ट बहुत अच्छे से समझता है आपने ये क्यों किया। अदरवाइज आज के समय पे कोई भी माँ बाप maintenance का केस जनरली नहीं डालता है, ऐसे मामले बहुत ही रेयर होंगे। लेकिन साफ दिख रहा है आपका अपनी पत्नी से विवाद चल रहा है और आपके माँ बाप ने maintenance का केस डाला है, कोर्ट सब कुछ समझता है और इसका आपको फायदा तो मिलना दूर, आपको नुकसान होता है, आपकी जो इमेज है वो नेगेटिव कोर्ट में जाती है। तो ऐसी गलती कभी भी मत करें, ये भूले जमाने की बातें हो गई। आज के दौर में जब 2022 चल रहा है तो ये पुराने पुराने फॉर्मूले काम नहीं आएंगे आपके। दूसरी हस्बैंड की मिस्टेक, मैं अपने माँ बाप को कहता हूँ कि वो मुझे अपनी प्रॉपर्टी से बेदखल कर दें और फिर वो बेदखली का कागज मैं वहाँ लगाता हूँ, अखबार की कटिंग लगाता हूँ कि मेरे माँ बाप ने तो मुझे प्रॉपर्टी से बेदखल कर रखा है। इस चीज़ का आपको maintenance में कतई फायदा आज के समय पे नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि maintenance केस में सीधा सीधा जो भी maintenance लगता है वो आपकी इनकम या सैलरी के बेस पे लगता है, उसमें प्रॉपर्टी का ज़्यादा कुछ रोल होता ही नहीं। वो तो तब है जब आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है, आप उसको मेंशन करेंगे तो कोर्ट को लगता है हाँ भाई इसके पास कितनी प्रॉपर्टी है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है तो कोर्ट को पता लगता है कि आपका स्टेटस बहुत अच्छा है और अकॉर्डिंगली फिर वो maintenance थोड़ा सा ज़्यादा आपका बन जाता है। वो आपकी प्रॉपर्टी पर है, ऐसा नहीं कि आपके माँ बाप की प्रॉपर्टी है उससे आपने खुद को बेदखल करवा लिया, उसका कोई भी लॉजिक नहीं है। अगर आपके माँ बाप के पास प्रॉपर्टी है भी तो उसका maintenance केस से कोई भी लेना देना नहीं है। तो जो भी आप ये काम करते हैं ये केवल कोर्ट में आपकी नेगेटिव इमेज बनाते हैं, इसका कोई भी फायदा आपको आज के समय पर नहीं मिलता है। तीसरी गलती, इस पर मैंने कल विस्तार में वीडियो भी बनाया था कि जब पति की तरफ से रजनेश वर्सेस नेहा का एफिडेविट फाइल किया जाता है तो उसमें चीज़ों को एक्स्ट्रा एक्सप्लोर किया जाता है, यानी कि इतना ज़्यादा डिटेल में बताया जाता है, मेरे खाने का खर्चा इतना, मेरा पेट्रोल का खर्चा इतना, मेरा इसका खर्चा इतना, उसका खर्चा इतना, लिस्ट बना के देते हैं और फिर पूरी जोड़ के भी बताते हैं। ऐसा बिल्कुल भी मत करें, आप सीधा सीधा देखिए आपकी इनकम कितनी है, उसके लिए आप अपनी सैलरी स्लिप या आईटीआर कोर्ट में फाइल कर ही रहे हैं, आपका खर्चा कितना है सीधा एक मुश्त बताइए कि इतना मेरा खर्चा है, और वो रीजनेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक लाख रुपए आपकी सैलरी आप बता रहे पचास हज़ार मेरा खर्चा है, क्योंकि अगर आप ऐसा कहोगे तो अपोजिंग काउंसिल कहेगा ठीक है इनका अकेले का खर्चा पचास हज़ार है और ये वाइफ है और हो सकता है साथ में बच्चे भी हो, तो फिर इनका कितना होना चाहिए, तो आप अपनी बात में फंस जाओगे। इसलिए जो अपना खर्चा होता है वो बहुत लॉजिकली आपको दिखाना है और एक मुश्त दिखाना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपकी एक लाख सैलरी है, आप कह सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये मेरा खर्चा है, और बाकी अगर आपका कोई लोन है या कोई लाइबिलिटी है या कोई डिपेंडेंट है तो वहां पे आप दिखा सकते हैं कि बाकी पैसा आपको वहां लगता है। लेकिन अपने ही खर्चे को बहुत ज़्यादा बड़ा चढ़ा के दिखाना या बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर करना, ये एक बहुत बड़ी गलती है जिसका नुकसान आपको ही मिलता है। चौथी मिस्टेक, जब हस्बैंड की तरफ से पत्नी की पिटीशन का ऑब्जेक्शन फाइल किया जाता है उस समय पर कई बार ये ऑब्जेक्शन सीरियसली फाइल नहीं किया जाता या इस पर बहुत अच्छे से मेहनत नहीं की जाती, या फिर आप कई बार बिना पढ़े ही साइन करके फाइल कर देते हैं और बाद में आपको पता चलता है उसमें कुछ चीज़ें ऐसी चली गई जो नहीं जानी चाहिए थी। कई बार ऐसा होता है कि तथ्य पूरे तरीके से उसमें लिखे हुए ही नहीं होते।
यदि आप यहाँ पर तथ्य नहीं लिख के लाओगे तो जब भी आपका interim maintenance का ऑर्डर होगा या फाइनल maintenance का ऑर्डर होगा तो जो चीज़ सबसे विस्तार से पढ़ी जाएगी वो आपका ऑब्जेक्शन ही होगा। इसलिए वहां पे आपको बहुत ध्यान रखना है। यदि आप अपनी इनकम के बारे में कुछ बताना चाहते हो, अपनी लाइबिलिटी के बारे में कुछ बताना चाहते हो, अपने डिपेंडेंट के बारे में कुछ बताना चाहते हो, लड़की की एजुकेशन के बारे में कुछ बताना चाहते हो, लड़की की एडल्ट्री के बारे में कुछ बताना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें आपको अपने प्रतिवाद पत्र में ही उल्लिखित करनी है। यदि आप वहां पे इसको मेंशन नहीं करते तो फिर बाद में आपको इसका बहुत ही तगड़ा नुकसान उठाना पड़ता है और ये चीजें जनरली इग्नोर कर दी जाती हैं यदि आपके ऑब्जेक्शन में ये चीजें नहीं है। दोस्तों पांचवी गलती, आर्ग्यूमेंट्स के दो तरीके होते हैं। एक तो वर्बल आर्ग्यूमेंट्स आप कर सकते हैं और एक आप रिटर्न आर्ग्यूमेंट्स कर सकते हैं। देखिए वर्बल आर्ग्यूमेंट का बेनिफिट ये होता है कि जब आप वर्बल आर्ग्यूमेंट करते हो तो उससे सामने वाला इंप्रेस हो सकता है, क्योंकि आप किस तरह से चीजों को कोर्ट को बताते हो इस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो ऐसे केस में वर्बल आर्ग्यूमेंट्स काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों देखिए, जैसे कोर्ट है, कोर्ट आपसे वर्बल आर्ग्यूमेंट सुनता है तो कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि वर्बली आपने बहुत अच्छे आर्ग्यूमेंट किए, लेकिन बहुत सारे फैक्ट्स ऐसे होते हैं जो कि ऑर्डर में नहीं आते क्योंकि वर्बल होते हैं, कहीं रिकॉर्ड पे होते नहीं। तो ऐसे में दूसरा ऑप्शन होता है आपके पास रिटर्न आर्ग्यूमेंट्स का। बेटर ऑप्शन है यदि आप अपने सारे आर्ग्यूमेंट रिटर्न फॉर्म में कोर्ट में सबमिट करें, ताकि अगर कोई गलत ऑर्डर हो भी जाए तो आप जब अपर कोर्ट्स में जाएं तो वो आपके रिकॉर्ड पे आपके आर्ग्यूमेंट हो, कोर्ट को पता चले आपने ये चीज कोर्ट को बताई थी, उसके बाद भी इसका संज्ञान नहीं लिया गया, तो आपको रिलीफ मिलना वहां से आसान हो जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि स्पेशली maintenance के मामले में रिटर्न आर्ग्यूमेंट ज्यादा अच्छे होते हैं, ज्यादा बेस्ट होते हैं। तो दोस्तों ये पांच चीजें मैंने आपको बताई, अगर आप इन पांचों चीजों को ध्यान में रख के चलोगे तो maintenance केस में आपको नुकसान नहीं होगा और काफी हद तक आप इसको अच्छे से डील कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको लाभ देगा और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें और लोगों को भी शेयर कर दें ताकि उन्हें भी इस जानकारी का लाभ मिल सके। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए गुड बाय।